हेलो स्टूडेंट, एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है। तो चलिए हम देख लेते हैं संस्कृत विषय का कंप्लीट सॉल्यूशन, ठीक है। तो फटाफट सॉल्यूशन करते हैं। पहला नंबर है, क्या लिखे है? अस्माभि सर्वदा सत्यम वक्तम। अव्यय बताना है तो अस, क्या हो जाएगा? सर्वदा। इसमें सेकंड नंबर बताना है अव्यय कौन सा नहीं है, तो इसका उत्तर हो जाएगा रमा, ठीक है। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, बालकानि तस्मिन् पदे विभक्ति, तो इसमें द्वितीय विभक्ति आपको टिक कर देना है। धैनवे में एक वचनम, ठीक है। इसके बाद नदी नाम में आपको षष्ठी विभक्ति करना है और तस्मिन में एक वचन करना है, ठीक है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला क्या लिखा है, निर्मलम का विलोम, तो निर्मलम का विलोम हो जाएगा समलम। क्या हो जाएगा? समलम हो जाएगा, ठीक है। आपको एक नंबर में सुलभा का क्या हो जाएगा? दुर्लभा हो जाएगा। शीघ्रम का हो जाएगा सत्वरम, ठीक है। श्वेता तस्मिन पद्य क्या लिखा है? वाक्य, तो इसमें हो जाएगा आपका फोर नंबर, ठीक है, श्वेता, ठीक है। इसमें विशेषण बताना था तो विशेषण क्या हो जाएगा? श्वेता हो जाएगा। अगला है जननी तुल्य वत्सला, इसमें क्या बोला है? का तुल्य वत्सला, तो इसका उत्तर हो जाएगा जननी। क्या लिखना है यहाँ पे? जननी लिख देना है, ठीक है। सलीलम का पर्याय पद, तो सलीलम का पर्याय पद हो जाएगा जलम। क्या हो जाएगा? जलम, छः नंबर का जलम। चलते हैं अगले प्रश्न के उत्तर देख लेते हैं। ये आपके सामने रहे, ठीक है। क्या लिखा है? चौर भयम, तो इसको मिला देना है आपका तत्पुरुष समास। त्रिभुवनम, इसको लिख देना है दिगु, किससे मिला देना है? दिगु से, ठीक है। फिर पुस्तकालय में दीर्घ स्वर संधि से मिलाना है आपको। निश्चल में निधन छल, इससे मिला देना है। सूर्योदय, सूर्योदय है आपका, ठीक है, कौन सा? गुण स्वर संधि। सूर्योदय को किससे मिलाना है? गुण स्वर संधि से। अनुरूपम को अव्ययी भाव समास से मिलाना है ये, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्नों पे। क्या लिखा है? अनिसाम महानगरे, क्या लिखा हुआ है? क्रीम प्रचलति इस्म, ठीक है। तो इसका हो जाएगा काला यस चक्रम। क्या लिखना इसका उत्तर है? काला यस चक्रम, ठीक है, ये सही जवाब हो जाएगा। इसके बाद पिता क्या लिखा है? दुर्बले सुते कस्या अधिका कृपा भवति, तो इसमें आपको लिख देना है मातु। क्या लिखना है? मातु, ठीक है। पिता पुत्राय बालके किम यच्छति, तो इसमें लिखना है विद्याधनम। क्या लिखना है? विद्याधनम, ठीक है। अगला है आपका आदाय में प्रत्यय बताना है, तो इसमें हो जाएगा बेटा ल्यप प्रत्यय। कौन सा प्रत्यय हो जाएगा? ल्यप, ठीक है। कथितुम में कौन सा प्रत्यय? तो कथितुम में तुमुन प्रत्यय। पात्वा तो क्या हो जाएगा? पीत्वा हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आम और ना बताना है, ठीक है। तो देखिए क्या लिखा है, निर्गच्छति में निरुपसर्ग है, गलत, ठीक है, सॉरी क्या लिखा है, निरुपसर्ग है। देखिए तो बिल्कुल सही बात है, निरुपसर्ग ही होगा, ठीक है।
फिर प्रत्युपकारा ये असत्य हो जाएगा, लभते में ये सत्य हो जाएगा, आसीत बहुवचन ये भी सही है, पिबत में एक वचन नास्ति तो पिबत एक वचन है, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अपठत तस्मिन पदे लंगकारा ये हो जाएगा सही, ठीक है, यहाँ पे नास्ति है इस वजह से क्या हो जाएगा, ना हो जाएगा। इसके बाद अगला सवाल देखिए, अब प्रश्न उत्तर देख लीजिए, पहले तो आप सारे प्रश्न देख लीजिए, इनका उत्तर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो आपने प्रश्न देख लिया, अब चलते हैं इनके उत्तर पे। तो इनका उत्तर, तो सबसे पहले जो आपका उत्तर आया है ना, देखिए ये आपका पहला प्रश्न है, ठीक है, ये था क्वेश्चन नंबर गा, सुरभि इंद्रस्य प्रश्नस्य किम उत्तरम ददाति, तो आपको लिखना है भो वात्सव पुत्रस्य दैन्यम दृष्ट्वा अहम रोदयामि, ठीक है। इसके बाद जो अगला प्रश्न है आपके सामने स्टूडेंट, तो ये रहा, ठीक है। देखिए क्या था आपके सामने, मयूरः कथम नृत्य मृदुनाम स्थिति, इसको भी लिख लेना है, ठीक है। इसके बाद जो अगला प्रश्न आपके सामने आया था वो ये आया था, ठीक है, आप देख सकते हैं क्या था आपके सामने अगला प्रश्न, वो था भूकंपस्य केंद्र बिंदु का जनपदा आसीत, तो आपको इसमें क्या लिखना है बेटा, आपको इसमें लिखना है कच्छ जनपदा, ठीक है, क्या लिखना है, कच्छ जनपदा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपका था, देखो मीना कदा दीनम गतिम प्राप्नोति, तो आपको ये उत्तर लिखना है, ठीक है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने ये था, देखिए चलते हैं पहले अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अगले इसके बाद अगले प्रश्न पे आते हैं, ठीक है। तो देखिए अगला प्रश्न आपका था प्रश्न क्रमांक ग्यारह, इसमें लिखना था स्वपाठ पुस्तक के सुभाषित एक श्लोक लिखना था, एक सुभाषतानी आपको लिखना है, ठीक है। तो एक सुभाषतानी में आपको कौन सा श्लोक लिखना था जो इस प्रश्न पत्र में ना हो, तो तो स्टूडेंट आपको ये श्लोक लिखना था, ठीक है, क्रोधो ही शत्रु प्रथमो नारायणा। इसके अलावा कई सारे सुभाषतानी में है तो कई कोई भी आप लिख सकते हैं, बाकी आप इसको लिख सकते थे, ठीक है। इसके बाद जो अगला आपका प्रश्न था स्टूडेंट वो ये था, ठीक है। देखिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न था, देखिए इसमें क्या करना था, इन वाक्यों को शुद्ध करना था, ठीक है। तो वृक्षेण पत्राणि पतंति, तो यहाँ पे इसका जो सही जवाब हो जाएगा ना, देखिए मैं दिखा रहा हूँ आपको, इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा आपके सामने। देखिए पहले का हो जाएगा वृक्षात पत्राणि पतंति और दूसरे का हो जाएगा गुरुवे नमः, ठीक है, वृक्षात पत्राणि पतंति और गुरुवे नमः। अब चलते हैं अगले प्रश्न उत्तर पे। अगला प्रश्न आपके सामने है, घटना क्रमानुसार लिखना था, ठीक है ना, मतलब इनको क्रम से लिखना था। तो क्रम से लिखने के लिए क्या करना है, देखिए तो सबसे पहले आपको सेकेंड नंबर लिखना था, उसके बाद चौथा नंबर लिखना था, उसके बाद पहला और लास्ट में आपको तीसरा नंबर लिखना था, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे।
अगला क्या था, वाच्य परिवर्तन करना था, ठीक है, कोई दो करना था ना इसमें से, देखिए कोई दो करना है तो छात्रा ग्रंथम पठति, तो इसमें आपको लिख देना है पठति के जगह में पठ्यते, क्या लिख देना है, पठ्यते, और छात्र के जगह में छात्रेण, छात्र के जगह में छात्रेण लिखना है और पठत के जगह में पठ्यते लिखना था, ठीक है, ये आपका उत्तर है। इसके बाद क्या लिखा है, काका पिका संतति पालयति, ठीक है, तो आपको यहाँ पे पिकस के जगह में पिका लिख देना था, क्या लिख देना था, पिका, ठीक है, बस। इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगले प्रश्न में आपको प्रश्न निर्माण करना था, ठीक है, तो देखिए धेनु नाम माता सुरभा आसीत, तो इसमें आपको लिख देना है, ठीक है, काम माता ना, काम माता सुरभा आसीत, तो यहाँ पे धेनु नाम के जगह में आपको क्या लिख देना है, काम, या कह भी आप लिख सकते हैं। चातका वने वसति, तो आपको लिख देना है कह वने वसति, क्या लिख देना है, कह वने वसति, ठीक है। इसके बाद जो आपका अगला प्रश्न था, किसने किससे कहा, तो पहला नंबर जो है ना भगवान कहते, इसको कहा था श्रृगाल ने। किसने कहा था स्टूडेंट, यहाँ पे श्रृगाल ने कहा था, किससे कहा था, तो व्याघ्रम से कहा था, क्या लिख देना है, व्याघ्रम। और इसके अलावा जो सेकंड नंबर है इसको विदूषक ने कहा था, किसने कहा था, विदूषक ने कहा था, किससे कहा था, कुश से कहा था, तो आपको लिख देना है कुसम। व्याघ्रम ने कहा था कुसम से, तो विदूषक और कुसम, ठीक है, ये आपको लिख देना है। इसके बाद अगला जो आपका प्रश्न उत्तर है वह देखिए, इसमें आपको उत्तर लिखना है। देखिए इसके सामने आप देख के इसका उत्तर कर सकते हैं, ठीक है। देखिए हम चलते इसके अथवा को करते हैं, ठीक है। वन्य जीवा किम रक्षक प्रयोजन न मन्यते, तो आपको क्या लिखना था, देखिए यहाँ पे ये लिखना था, एते वन्य जीवन भक्षकम रक्षकम पदम न मन्यते, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक लिखना था। केन बहुकाल पर्यंतम शासम करोति, तो इसमें आपको लिखना था सिंहेश, सिंहेन, ठीक है, ये लिखना था। फिर चलते हैं अगले प्रश्न पे, खगा एव का भविष्यति इस, तो आपको लिखना है ये वन राजा, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक आपको लिख देना है। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न उत्तर पे। अगला प्रश्न उत्तर भी आपका क्या है, प्रश्न पढ़ के उत्तर देना है। निर्धनो निर्धनो जना किम उपार्जितवान, ठीक है, तो इसमें आपको लिख देना है ये किश्चित विमोत, यहाँ से यहाँ तक आपको लिख देना था, ये लिखना था, ठीक है। सा कुत्र सफलो जाता, तो आपको ये दापयुत्तु सफलो जाता लिखना था। कस्मिन संलग्ना, तो इसमें आपको ये लिखना था। देखिए आ, क्या लिखा है, तत्नय कस्मिन संलग्ना संपूर्यति, तो आपको यहाँ से यहाँ तक लिखना था, ठीक है, ये आप लाइन लिख देना था यहाँ पे, यहाँ से लेके यहाँ तक लिख देना था, ठीक है। इसके बाद चलते अगले प्रश्न उत्तर पे। अगले में आपको करना था गुणे किम वेति, तो गुणी गुणम वेति, क्या लिखना था इसमें, गुणम लिखना था, ठीक है। बलम के वेति, तो इसमें आपको लिखना था बलम। पिको कस्य गुणम, तो इसमें लिख देना है वसंतस्य गुणम, ठीक है।
वसंतस्य, ये आपको लिखना था। इसके बाद जो अगला प्रश्न उत्तर है आपके सामने वो क्या लिखा था, देखिए स्वप्राचार्य कृते, और इसमें क्या, इसके बाद क्या लिखा है, आ, निबंध। देखिए तो इसको तो मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ, बाकी लिखना कैसे था देखिए ये मैं आपको दिखा रहा हूँ इसका सोल्यूशन आपको। तो यदि कालिदास के बारे में था तो आपको ऐसे लिखना था, ठीक है, और इसके अलावा जो आपका निबंध आया था वो ऐसे लिखना था, ठीक है। तो आई होप ये उत्तर आपको समझ में आए होंगे, आप सही सही अपने एग्जाम में किए होंगे। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो जिसमें मैं, मैं आपको मैथ का सोल्यूशन बताऊंगा।